दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको Google photos app के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स और सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूं, जिसको आप यूज करके आप अपने Deleted photos को बहुत ही आसानी से रिकवर कर सकते हो, दोबारा से वापस ला सकते हो। क्योंकि दोस्तों काफी टाइम ऐसा होता है कि गलती से हमारे जो इंपॉर्टेंट फोटोज होते हैं वो डिलीट हो जाते हैं और हम Deleted photos को रिकवर नहीं कर पाते हैं, काफी ज्यादा परेशान हो जाते हैं। तो दोस्तों अब आप बहुत ही आसानी से Google photos app को यूज करके अपने Deleted photos को रिकवर कर सकते हो, दोबारा से वापस ला सकते हो। क्योंकि दोस्तों हमारे फोन में एक एप्लीकेशन होता है जिसका नाम है Google photos. लगभग 90% लोग Google photos app के बारे में नहीं जानते हैं कि कैसे Google photos app को यूज किया जाता है, कैसे फोटोज को लाइफ टाइम तक के लिए सेव किया जाता है। तो इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, जरूरी है। क्योंकि दोस्तों अगर आप एक बार Google photos app के बारे में जान लोगे तो आप अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को जिंदगी भर के लिए सेव कर सकते हो, लाइफ टाइम तक के लिए सुरक्षित रख सकते हो, कभी भी आपके फोटोज डिलीट नहीं होंगे। अगर गलती से गैलरी से आपके फोटोज डिलीट भी हो जाते हैं तो आप Google photos app से Deleted photos को रिकवर कर पाओगे। तो इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, जरूरी है। वीडियो को पूरा जरूर देखना और गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आपके फ़ोन में एक एप्लीकेशन होगा जिसका नाम है Google photos. आप चाहे किसी भी कंपनी का फ़ोन यूज करते हो, आपके फ़ोन में ये Google photos app जरूर होगा, ठीक है। जब आप Google photos app को ओपन करोगे आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। आपके गैलरी के सारे फोटोज आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। काफ़ी सारे लोग सोचते हैं कि हमारे जो फोटोज हैं वो Google photos के अंदर सेव हो गए हैं, अपलोड हो गए हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ऐसा नहीं है। जब आप Google photos app को ओपन करोगे आपके गैलरी के सारे फोटोज आपको यहाँ पर दिखेंगे, शो होंगे, बट अपलोड नहीं होते हैं, ठीक है, लाइफ टाइम तक के लिए सेव नहीं होते हैं। अगर हम गैलरी से इन फोटोज को डिलीट कर दें तो दोस्तों Google photos से भी हमारे फोटोज डिलीट हो जाते हैं। ओके, तो आपको Google photos के अंदर अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को सेव करना होगा, लाइफ टाइम तक के लिए सुरक्षित रखना होगा, ठीक है। आप देख सकते हो काफ़ी सारे फोटोज यहाँ पर दिख रहे हैं। ओके, जब आप Google photos को ओपन करोगे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे, फीचर्स मिलेंगे। आपको सबसे पहले प्रोफाइल पर टैप करना है, आपको प्रोफाइल पर टैप करना है, आपको जीमेल अकाउंट को सेलेक्ट करना है। जिस जीमेल अकाउंट को आप हमेशा यूज करते हो, जिसका पासवर्ड आपको पता है, उस जीमेल अकाउंट को आपको यहां पर सेलेक्ट करना है, ठीक है। अब इसके बाद आपको उस फोटो पर टैप करना है, उस फोटो को ओपन करना है जिसको आप सेव करना चाहते हो, जिसको आप सुरक्षित रखना चाहते हो, ठीक है।
इसके बाद आपको यहाँ पर अपलोड का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस तरह अपने फोटोज को अपलोड करना होगा, सेव करना होगा, ठीक है, तभी आपका फोटो लाइफ टाइम तक के लिए सेव होगा। आप यहाँ पर देख सकते हो हमारा जो फोटो है वो अपलोड हो चुका है, क्योंकि फोटो पर एक अलग आइकन बन चुका है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह आप एक एक करके अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को Google photos के अंदर सेव कर सकते हो, लाइफ टाइम तक के लिए सुरक्षित रख सकते हो। अगर आप एक साथ अपने फोटोज को अपलोड करना चाहते हो, इस तरह सेलेक्ट करके अपने फोटोज को सेव करना चाहते हो, ठीक है, तो आपको अपने फोटोज को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप, आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। आपके सभी सेलेक्टेड फोटोज अपलोड होने लगेंगे, सेव हो जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये तरीका है Google photos के अंदर जिंदगी भर के लिए फोटोज को सेव करने का। दोस्तों आप एक जीमेल अकाउंट के अंदर 15 जीबी तक का फ्री में डेटा अपलोड कर सकते हो, यानी फ्री में फोटो वीडियो अपलोड कर सकते हो, ठीक है। अगर आपके पास 15 जीबी से ज़्यादा का डेटा है तो आप एक से ज़्यादा जीमेल अकाउंट को यूज कर सकते हो। आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे जो फोटोज हैं वो अपलोड हो चुके हैं, सेव हो चुके हैं, ठीक है। अगर आपका फ़ोन ख़राब हो जाता है, चोरी हो जाता है, टूट जाता है, सिंपली आपको सेम इसी जीमेल अकाउंट को नए फ़ोन में लॉगिन करना है और दोस्तों आपके जो अपलोडेड फोटोज हैं वो आपको दोबारा से वापस मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये प्रोसेस है Google photos app को यूज करने का, Google photos app के अंदर इंपॉर्टेंट फोटोज को लाइफ टाइम तक के लिए सेव करने का, ठीक है। अगर मान लो कि गलती से हमारे फोटोज गैलरी से डिलीट हो जाते हैं तो दोस्तों आपको Google photos को ओपन करना है और आप यहां से अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को रिकवर कर सकते हो, ठीक है। जैसे आप यहां पर देख सकते हो सभी के सभी फोटोज अपलोड हो चुके हैं, ठीक है। अगर हम इन फोटोज को गैलरी से डिलीट कर दें, आप यहां पर देख सकते हो हम क्या करेंगे, गैलरी से इन फोटोज को डिलीट कर देंगे, ठीक है। अब हम परमानेंटली भी इन फोटोज को डिलीट कर देते हैं। तो दोस्तों हमने परमानेंटली फोटोज को डिलीट कर दिया, ठीक है। अब हम फोटोज ऐप को ओपन करते हैं। आप यहां पर देख सकते हो फोटोज ऐप के अंदर हमारे जो Deleted photos हैं वो सेव हैं, ठीक है, लाइफ टाइम तक के लिए सुरक्षित हो चुके हैं। आप देखो सारे के सारे फोटोज सेव हैं, जबकि इन फोटोज को हमने गैलरी से डिलीट कर दिया है। तो दोस्तों ये तरीका है Google photos app को यूज करने का। अगर आपको अपने फोटोज को रिकवर करना है, गैलरी में वापस लाना है, सिंपली आपको फोटो पर टैप करना है, थ्री डॉट पर टैप करना है, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड का, आपको डाउनलोड पर टैप करना है, आपका फोटो डाउनलोड होकर गैलरी में सेव हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये तरीका है Deleted photos को रिकवर करने का, ठीक है। अगर आप Google photos के अंदर अपने फोटोज को सेव कर देते हो, ठीक है, गैलरी से आपके फोटोज डिलीट हो जाते हैं, तो आप इस तरह अपने Deleted photos को रिकवर कर सकते हो, ठीक है।
ये जो Google photos app है ये ट्रस्टेड एप्लीकेशन है, आप इस पर भरोसा कर सकते हो। ये गूगल का ऑफिशियल एप्लीकेशन है। ओके, अगर आप ऑटोमेटिक अपने फोटोज को Google photos के अंदर अपलोड करना चाहते हो, सेव करना चाहते हो, तो सिंपली आपको प्रोफाइल पर टैप करना है। इसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा फोटोज सेटिंग्स, आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप, आपको इस पर टैप करना है और आपको यहाँ से इस सेटिंग को ऑन करना है, ठीक है। जब आप इस सेटिंग को ऑन करोगे, आपके जो इंपॉर्टेंट फोटोज हैं, आपके गैलरी में जितने भी फोटोज होंगे वो सब Google photos के अंदर ऑटोमेटिक अपलोड हो जाएंगे, सेव हो जाएंगे, ठीक है। आपको एक एक फोटो अपलोड नहीं करना होगा। तो दोस्तों इस तरह आप ऑटोमेटिक भी अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को Google photos के अंदर सेव कर सकते हो, सुरक्षित रख सकते हो, ठीक है। अब हम इस सेटिंग को ऑन करते हैं। तो दोस्तों हमने इस सेटिंग को ऑन कर दिया, ठीक है। इसके अंदर भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे जब आप ऑटोमेटिक अपलोड यानी बैकअप को ऑन करोगे, ठीक है। इसके अंदर भी आपको काफ़ी सारे सेटिंग्स मिलेंगे। आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलेगा। बैकअप क्वालिटी, आप किस क्वालिटी में अपने फोटोज को अपलोड करना चाहते हो, आप यहाँ से क्वालिटी को सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा मोबाइल डेटा यूजेस। एक दिन में ऑटोमेटिक कितने एमबी का फोटो वीडियो अपलोड होना चाहिए, पाँच एम बी कर सकते हो, दस एम बी कर सकते हो, तीस एम बी कर सकते हो, अनलिमिटेड कर सकते हो, ठीक है। ये आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। जितने एम बी का फोटो वीडियो आप एक दिन में ऑटोमेटिक अपलोड करना चाहते हो, आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर लास्ट में एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप डिवाइस फोल्डर्स, ठीक है। जब आप इस पर टैप करोगे, इसको ओपन करोगे, आपके फ़ोन में जितने भी फोल्डर्स होंगे, फाइल मैनेजर के अंदर जितने भी फोल्डर्स होंगे आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे। जिस भी फोल्डर को आप इनेबल करोगे सिर्फ उसी फोल्डर का फोटो वीडियो ऑटोमेटिक अपलोड होगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह आप ऑटोमेटिक की सेटिंग कर सकते हो और अपने फोटो को Google photos के अंदर सेव करके लाइफ टाइम तक के लिए सुरक्षित रख सकते हो। और अगर फ्यूचर में कभी आपके फोटोज डिलीट हो जाते हैं तो दोस्तों आप यहां से अपने Deleted photos को रिकवर कर सकते हो, दोबारा से वापस ला सकते हो। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस बनाता रहता हूं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।